नमस्कार, मैं रितेश कुमार, आप सभी anganbadi बहनों का आज के इस नए वीडियो में आप सभी का स्वागत है। तो आप सभी anganbadi बहनों को मालूम होगा कि 15 ग्यारह 2021 से anganbadi केंद्र को पुनः स्टार्ट कर दिया गया है और anganbadi केंद्रों में कुछ गाइडलाइंस दिए गए हैं, जिसमें कि उस गाइडलाइंस को पालन करते हुए आपको anganbadi केंद्र खोलना है। तो आज के इस वीडियो में आपको poshan tracker ऐप में जो बच्चे हैं उनका अटेंडेंस कैसे बनाना है इसके बारे में जानकारी देने वाला हूं। जैसे कि जो anganbadi केंद्र के बच्चे हैं उनका जो उपस्थिति रहेगा वो 50% उपस्थिति के साथ ही आपको anganbadi केंद्र खोलना है और anganbadi केंद्र में जो बच्चे हैं उनका अटेंडेंस आपको किस प्रकार से बनाना है इस बारे में आपको जानकारी देने वाला हूँ। तो वीडियो काफ़ी यूज़फुल है anganbadi बहनों के लिए। आप सभी anganbadi बहनें इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, जिससे कि आपको जो बच्चों का अटेंडेंस है उसको बनाने में आप सभी को मदद मिल सके। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आपने हमारे इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिए। तो आपको सबसे पहले ये जो बेनिफिशरी वाला ऑप्शन आप लोग देख रहे हैं इस पर आपको क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि एक दैनिक ट्रैकिंग का ऑप्शन दिया गया है, जिसमें आप सभी अपना जो डेली का हाजिरी है वो आप लोग बनाते हैं, तो आपको उस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं क्या आपने आज anganbadi केंद्र खोला है। तो अगर आपने आज anganbadi केंद्र खोला है यानी हाँ सिलेक्ट कर देना है। सिलेक्ट करने के बाद आपको सबमिट करें और जारी रखे वाले पे क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक नया पॉपअप खुल के आ जाएगा। जो anganbadi केंद्र है अगर आपने एक बार हाँ पे सिलेक्ट कर दिया तो फिर आप इसको बद-, दोबारा बदल नहीं सकते हैं। तो उसके बाद जो पॉपअप आएगा उस पर आपको ठीक वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आप नीचे में आएंगे तो यहाँ पे जो बच्चों की उपस्थिति है उस पर क्लिक करेंगे। जितने भी बच्चों को आपने poshan tracker ऐप में ऐड किया है वो सभी का लिस्ट यहाँ पे आ जाएगा। जैसे कि अगर आपके anganbadi केंद्र में 40 बच्चे हैं तो 40 बच्चों में से जैसे कि जो गाइडलाइंस है 50% अ, जो बच्चों का अटेंडेंस रहेगा तो उस हिसाब से आपको यहाँ पे अटेंडेंस डालना है। जैसे 40 बच्चे हैं आपके anganbadi केंद्र पर तो आपको 20 ही बच्चों का जो है कि अटेंडेंस यहाँ पे बनाना है। तो 20 बच्चों का यहाँ पे अटेंडेंस आपको सेलेक्ट कर लेना है। जो बच्चे आज आए हैं anganbadi केंद्र पर, यहाँ पे जो बॉक्स का निशान दिया गया है उस बॉक्स पे आपको एक बार क्लिक कर देना है। क्लिक करने से वो बच्चों का जो, अ, ऑप्शन है वो ऐसा दिखने लगेगा। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं कि हमने यहाँ पे सभी जो बच्चे आज आए हैं anganbadi केंद्र पर उनका यहाँ पे जो बॉक्स दिया गया है उसमें हमने क्लिक करके यहाँ पे सबमिट करें और जारी रखे पे क्लिक कर देना है। और जैसे कि यहाँ पे आप लोग नीचे देख पा रहे हैं, ये यहाँ पर ऑप्शन दिया गया है एच सी एम का, यानी जिन बच्चों को दोपहर का खाना खिलाया जा रहा है उन बच्चों का यहाँ पे अटेंडेंस डालना है कि किन किन बच्चों को आज हमने दोपहर का खाना दिया है। जैसे कि अभी ये जो दोपहर का खाना है ये अभी लागू नहीं है, जिस दिन से ये लागू हो जाएगा उस दिन से आपको ये वाला ऑप्शन सेलेक्ट करके जितने भी बच्चों का आप यहाँ पे अटेंडेंस दिखाएंगे, सेलेक्ट करेंगे, जो जो बच्चे आपके anganbadi केंद्र में आएंगे इसमें भी आपको वही बच्चों का सिलेक्ट करना है जिनको आपने अटेंडेंस में दिखाया है, उन बच्चों को ही आपको दोपहर का खाना खिलाना है। और उनका जो यहाँ पे चेक मार्क बॉक्स दिया गया है उस बॉक्स पे टिक लगाकर आपको आगे बढ़ जाना है। जैसे कि 20 बच्चों का हमने खाना खिलाया तो 20 बच्चों का यहाँ पे डालेंगे, या फिर जितने भी बच्चे हैं उसको डालने के बाद यहाँ पे सबमिट करें और जारी रखे पे क्लिक कर देंगे। सुबह के नाश्ते में बच्चों को क्या दिया गया, जैसे चूड़ा गुड़ या चना गुड़, इस प्रकार के जो आप लोग अभी बच्चों को नाश्ता में दे रहे हैं तो उन बच्चों का यहाँ पे चेक मार्क लगाना है और लगाने के बाद सबमिट करना है। जैसे कि आपने कुछ भी बच्चों का नाश्ता में दिया है और जिन बच्चों को दिया है, जैसे कि यहाँ पे हमने जिन बच्चों का उपस्थिति दर्ज किया है उनके हिसाब से इसमें आपको चेक मार्क लगाना है। चेक मार्क लगाने के बाद यहाँ पे देखिए हमने चेक मार्क लगा दिया है। उसके बाद हमको क्या करना है, नीचे आ जाना है। नीचे आने के बाद सबमिट करें और जारी रखे पे क्लिक कर देना है। फिर यहाँ पे लास्ट में आता है आपका गतिविधि, यानी कि आपने आज बच्चों को कौन सी गतिविधि के बारे में बताया, ज्ञान संबंधी कौशल, व्यक्तिगत स्वच्छता, आपने इन दोनों पे भी क्लिक करके यहाँ पे सबमिट कर सकते हैं या फिर एक पे ही आप क्लिक करके छोड़ सकते हैं। तो दोनों पे क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे सबमिट करेंगे तो आपका जो आज का दैनिक ट्रैकिंग का काम है वो पूरा हो जाएगा। आपका हाजिरी से लेकर जो भी यहाँ पे ये सब दिखा रहा है इन सभी का जो प्रोसेस है वो कंप्लीट हो जाएगा। तो इसी प्रकार से आपको अपना दैनिक ट्रैकिंग का जो हाजिरी है और बच्चों का हाजिरी है इस प्रकार से आपको डेली बाय डेली मेंटेन करना है। तो आज के इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। वीडियो आप सभी को कैसा लगा, वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और इस वीडियो को anganbadi बहनों के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं फिर किसी नए टॉपिक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए आप सभी का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।